तो दोस्तों हम आज के इस वाले वीडियो में बताएंगे कि आप अपने फेस को बिल्कुल एचडी क्वालिटी में कैसे स्मूथ कर पाओगे। बहुत सारे आप लोगों ने वीडियोस देखी होगी, लेकिन इस वीडियो को देखने के बाद आपका सारा डाउट जो है क्लियर हो जाएगा कि आप अपने फेस को बिल्कुल देख सकते हैं मैंने कितना एचडी क्वालिटी में इस फेस को मैंने बनाया है, यहाँ पे आप देख लीजिए। तो ये सारा क्लियर करने वाला हूँ आज के इस वीडियो में। और autosdesk का यूज़ करके आप ऐसे photo editing कैसे कर सकते हो, और बहुत ही इजी है। अगर आप वीडियो में शुरू से अंत तक बने रहिएगा तो ये सारी चीज़ें सीख पाइएगा कि आप अपने फेस को इस तरीके से कैसे एचडी क्वालिटी में स्मूथ कीजिएगा। तो आप लोग से रिक्वेस्ट है कि इस वीडियो में शुरू से अंत तक बने रहिए, तब जा करके आप सीख पाइएगा कि आप अपने कैसे ही फेस को बिल्कुल एचडी क्वालिटी में बना सकते हैं। तो चलिए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले क्या करना है कि आपको मैं एक प्रीसेट्स का लिंक दे दूंगा, डिस्क्रिप्शन के अंदर है, वहां से आप डाउनलोड कर लेना। उस प्रीसेट्स को आप अपने फ़ोटो पे अप्लाई करना, लेकिन अप्लाई करने के बाद आपका फेस कुछ इस तरीके से आएगा जो कि काफ़ी ज़्यादा बेकार सा लग रहा है। अब आपको इसमें क्या क्या चीज़ें करनी है ध्यान से आप देखिए। आपको जाना है सबसे पहले यहाँ पर लेयर पे, ठीक है, ये लेयर पे आपको क्लिक करना है। उसके बाद एक यहाँ से लेयर आपको ले लेना है। Then उसके बाद आपको यहाँ पे ब्रश जो है ना, इस वाले ब्रश पे आपको क्लिक करना है। ब्रश पे जाने के बाद आपको चले जाना है, यहाँ पे एक मीडियम ब्रश दिखेगा आपको, ठीक है, उस पर आपको क्लिक करना है। ये वाला मीडियम ब्रश पे जाना है। उसके बाद यहाँ से आपको क्रॉस कर देना है, ठीक है। आप ध्यान से देखिएगा तब जाके आप सीख पाइएगा। आपको कलर्स पे जाना है और कलर आपको इस तरीके से वाइट कलर सेलेक्ट कर लेना है, ठीक है। उसके बाद आपको फिर से लेयर पे जाना है। लेयर पे जाने के बाद आपको इस पे क्लिक करना है और यहाँ पे जो है ना, देखिए आप जो यहाँ पे ब्लेंडिंग लिखा हुआ है ना नॉर्मल, इससे आपको क्या करना है कि यहाँ पे सॉफ्ट लाइट पे क्लिक कर देना है। उसके बाद इस तरीक़ा से फ़ोटो को थोड़ा सा जूम करना है और ऐसे अपने फेस पे अप्लाई करना है। तो देखिए यहाँ से आपके फेस पे केवल लाइट आएगा, जिससे कि आपका थोड़ा सा थोड़ा सा भी अगर आपका फेस हल्का सा ब्लैक हो तो यहाँ से आपका फेस जो है वाइट हो जाएगा, मतलब थोड़ा बहुत लाइट आ जाएगा। उसके बाद आपको कैसे पूरा लाइट लाना है अपने फेस पे और साथ ही साथ अपने फेस को कैसे स्मूथ कीजिएगा, कौन सा ब्रश आपको यूज़ करना है, ये सारा ट्रिक आपको इस वीडियो में सीखने को मिलेगा। तो इस तरीक़ा से आपको अपने फ़ोटो को छोटा बड़ा करके पूरा यहाँ पे अपने फेस पे इस तरीक़ा से एक पेंटिंग बना लेना है, जिससे कि आपके फेस पे लाइट आ जाएगी। और ये चीज़ मैंने ऑलरेडी पहले से लाइटरूम में कर लिया था, मतलब प्रीसेट्स लाइटरूम में मैंने यहाँ से डाला हुआ था। आपको पता ही होगा कि प्रीसेट्स कैसे अप्लाई करते हैं। प्रीसेट्स आपको मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन में, वहाँ से आप डाउनलोड करना और जा करके आप अपने फ़ोटो पे अप्लाई करना, तो इस तरीके से आपका फ़ोटो हो जाएगा। अब देखिए यहाँ पे मैंने अप्लाई कर लिया। अप्लाई करने के बाद अब आपको क्या करना है, यहाँ पे लेयर पे जाना है और यहाँ पे लेयर पे क्लिक करना है और यहाँ से आप इसको एडजस्ट कर लेना। तो यहाँ फुल रखना। उसके बाद यहाँ पे देखिए एक ऑप्शन आता है एच सी एल एडजस्टमेंट, इस पर आपको क्लिक करना है और यहाँ से थोड़ा सा इसके ब्राइटनेस को आपको बढ़ा लेना है। उसके बाद डन करना है, ठीक है, इतना आपको कर लेना है। उसके बाद आपको जाना है यहाँ पे लेयर पे, ठीक है। लेयर पे जाने के बाद यहाँ पे देखिए मर्ज ऑल का ऑप्शन आ रहा है, इस पर आपको क्लिक कर लेना है, तो ये आपका मर्ज हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद अब आपको अपने फेस को स्मूथ करना है। देखिए फेस को स्मूथ करने के लिए आपको क्या करना है, सिंपल से यहाँ पे जाना है ब्रश पे। ब्रश पे जाने के बाद आपको नीचे जाना है। नीचे आपको एक ऑप्शन मिलेगा, देखिए स्मॉज। स्मॉज टूल में आपको ये वाला ब्रश सेलेक्ट करना है।
लेकिन मेन होता है सेटिंग, आपको सेटिंग कितना रखना है जिससे कि आपका फेस बढ़िया से स्मूथ हो। तो आपको सेटिंग वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है और यहाँ पे देखिए आपको सेटिंग रखना है यहाँ पे सेवन, ठीक है, और यहाँ पे रखना है एट, ये वाला सेटिंग आपको रखना है। बाकी ये ब्रश का साइज होता है, आप अपने हिसाब से इसको एडजस्ट कर लेना है, छोटा बड़ा, ठीक है। तो आपको ज़्यादा बड़ा नहीं रखना है, फेस को कुछ इतना आपको जूम करना है और ब्रश के साइज को थोड़ा सा आपको बढ़ाना है इतना, और उसके बाद इस तरीक़ा से आपको राउंड राउंड सा अपने फेस पे अप्लाई करना है। तो देखिए यहाँ से आपका फेस काफ़ी बढ़िया स्मूथ होता हुआ दिखेगा। अब देखिए आपको ज़्यादा यहाँ पे जल्दीबाजी नहीं करना है, नहीं तो आपका फेस ख़राब ही हो जा हो सकता है, ठीक है। तो आपको नॉर्मल सा, मतलब इस तरीके से अगर ब्रश के साइज आप जूम कर रहे हैं ना, तो यहाँ से सॉरी फ़ोटो को जूम कर रहे हैं तो ब्रश के साइज को आपको छोटा रखना है और कुछ इस तरीक़ा से आपको करना है, यहाँ पे अपने फेस पे अप्लाई करना है। अब देखिए इसमें एक ट्रिक होता है कि अगर मान के चलिए यहाँ पे देखिए थोड़ा सा ब्लैक टाइप है ना, तो इधर ही हम इसको पेंटिंग करेंगे, मतलब ब्लैक से हम वाइट में नहीं आएंगे। अगर आना होगा तो अपने उंगली को उठाएंगे, उसके बाद इस तरीके से दोबारा से करेंगे। अगर हम डायरेक्ट इधर से आएंगे ना तो हमारा फेस में ब्रश का साइज आए, ब्रश का निशान आएगा, जिससे कि मेरा फेस काफ़ी बेकार सा दिखेगा। तो इस तरीके से आपको क्या करना है, पूरे अपने फेस पे देखिए थोड़ा सा ब्रश के साइज को हम बढ़ाते हैं और ऐसे क्या करना है कि राउंड राउंड सा अप्लाई करना है, जिससे कि आपका फेस काफ़ी ज़्यादा स्मूथ हो जाएगा। अब देखिए स्मूथ होने के बाद आपको क्या क्या चीज़ें करना है वो भी सारी चीज़ मैं बताऊंगा, तो आप लोग इस चीज़ को ध्यान से देखिए। और यहाँ पे ध्यान रहे कि ब्रश के साइज़ आपको कितना रखना है और जो मैंने सेटिंग बताया उसको स्क्रीनशॉट आप ले लीजिएगा। उसके बाद यहाँ पे राउंड राउंड सा करना है, ठीक है। तो चलिए मैं इसको थोड़ा सा जल्दी जल्दी से स्मूथ कर ले रहा हूँ।
सो, यहाँ से मैंने फटाफट से इसको स्मूथ कर लिया, लेकिन स्मूथ करने के बाद भी मेरा फेस उतना ज़्यादा वाइट नहीं दिख रहा है, उतना बढ़िया नहीं दिख रहा है। और जहाँ भी आपको इस तरीके से दाग धब्बा वगैरह दिखाई दे, इसको अच्छा तरीके से इस तरीके से आप लोग स्मूथ कर लेना। अब देखिए स्मूथ करने के बाद अब आपको क्या प्रोसेस फॉलो करना है, सिंपल से आपको जाना है यहाँ पे और यहाँ से इस फोटो को क्या करना है, सेव कर लेना है। सेव करने के बाद इस फोटो को आपको लाइटरूम में ओपन करना है और लाइटरूम में थोड़ा बहुत आप कलर ग्रेडिंग कीजिएगा, जिससे कि आपका फेस काफ़ी अच्छा यहाँ पे आपके फेस पे काफ़ी बढ़िया यहाँ से कलर आने वाला है। तो चलिए इस फोटो को हम ले चलते हैं लाइटरूम मोबाइल के अंदर। सो, यहाँ पे मैंने अपने फ़ोटो को लाइटरूम मोबाइल के अंदर लेकर आया है और यहाँ पे आपको क्या करना है, सिंपल से कलर्स पे जाना है और बस इसमें कुछ भी नहीं करना है, आपको ग्रेडिंग पे जाना है और यहाँ पे तीन नंबर जो है ना ये वाला ऑप्शन आपको सिलेक्ट करना है और यहाँ से आपको अपने फ़ोटो को कलर ग्रेड करना है। तो देखिए इस तरीक़ा से आपको ये वाला इफेक्ट आपके अपने फेस पे देना है, ठीक है। और यहाँ से आप अपने हिसाब से इसको एडजस्ट कर लेना। तो देखिए आपका फेस काफ़ी एच डी क्वालिटी में यहाँ से स्मूथ तो हो गया है। अब इसमें एक काम और करना है, वो है ऑयल पेंट इफेक्ट। और इधर के साइड में जाना है, पहले आपको इफेक्ट पे जाना है और यहाँ से थोड़ा सा क्लैरिटी को आपको बढ़ा लेना है और टेक्सचर को भी बढ़ा लेना है। बस आपको इतना ही करना था लाइटरूम के अंदर। और उसके बाद यहाँ से आप अपने फ़ोटो को शेयर करना।
टूल वाइज एप्लीकेशन के अंदर। जिस एप्लीकेशन के बारे में आप लोग जानते होंगे उसमें बढ़िया सा ऑयल पेंट इफेक्ट वगैरह दिया जाता है। तो यहाँ पे देखिए टूल वाइज के अंदर हम क्या करेंगे, इस फोटो को शेयर कर लेंगे। अगर आप डायरेक्ट शेयर नहीं कर सकते हो तो लाइटरूम में आप क्या करना, अपने फ़ोटो को सेव कर लेना। सेव करने के बाद फ़ोटो को ओपन करना टूल वाइज एप्लीकेशन के अंदर। अब देखिए यहाँ पे आपको एक ऑप्शन दिखेगा इफेक्ट का। इफेक्ट पे जाने के बाद आपको यहाँ पे सॉफ्ट स्मॉज पे क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पे जो तीन नंबर ऑप्शन है ना, ये वाला आपको सिलेक्ट कर लेना है। फिर मास्क पे जाना है और यहाँ से क्लीन कर देना है। क्लीन करने के बाद आप इस तरीक़ा से अपने बाल वगैरह पे, अपने दाढ़ी वगैरह पे इस चीज़ को अप्लाई कर लेना, जिससे कि आपका फेस, आपके फेस पे ना एक ऑयल पेंट इफेक्ट आएगा जो कि काफ़ी अच्छा दिखे, दिखेगा। उसके बाद अगर ज़्यादा इस फोटो को और ज़्यादा एच डी में बनाना चाहते हैं तो एक चीज़ और करना, आप लोग इस फोटो को लास्ट में एडिटिंग करने के बाद पूरा फाइनल जैसे आपने एडिटिंग कर लिया, उसके बाद आपको क्या करना है, इसको रेमनी ऐप में आपको जाना है और रेमनी कर लेना है। रेमनी के बारे में आप सभी जानते ही होंगे, अगर नहीं जानते होंगे तो यूट्यूब पे एक बार सर्च कीजिएगा रेमनी क्या होता है। तो रेमनी में जा करके इस फोटो को क्लीन कर देना है। क्लीन करने से आपका फ़ोटो ना जितना भी आपके फ़ोटो में यहाँ पे थोड़ा बहुत कलर आपके फेस पे दिख रहा है ना, सारा रिमूव हो जाएगा और आपका फेस बिल्कुल एच डी क्वालिटी में यहाँ से सेव होकर के आएगा। और अभी भी आप देख सकते हैं काफ़ी एच डी में मेरा फेस बन के आया है। तो दोस्तों वीडियो कैसी लगी, वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कीजिएगा, चैनल पर नए होंगे तो सब्सक्राइब कीजिएगा। फिर हम मिलते हैं अगले न्यू फ्रेश वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।